Hello and welcome my dear friend, this is me KUAMR PANKAJ और आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने प्लेटफॉर्म cracknow पर। दोस्तों, हम लोग देख रहे हैं UPPSC 2024 और यूपीआरओ ARO 2024 के लिए महत्वपूर्ण करेंट अफेयर की श्रृंखला। निचोड़ श्रृंखला में आज ये फोर्थ वीडियो है जिसमें हम आज कवर करेंगे साइंस एंड टेक्नोलॉजी। मेरे प्यारे बच्चे, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से क्वेश्चन बहुत आते हैं और सीधे क्वेश्चन आपको देखने मिलता है, तो इस एक ही वीडियो में आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाला पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा। छह महीने के करेंट अफेयर से सुपड़ा साफ कर देंगे बच्चे। चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के आज का ये महत्वपूर्ण करेंट अफेयर का सेगमेंट साइंस एंड टेक। सबसे पहला करेंट अफेयर मेरे प्यारे बच्चे जो लेटेस्ट न्यूज में है वो है चीन ने पृथ्वी पर सबसे गहरी प्रयोगशाला शुरू की है। मेरे प्यारे बच्चे, चीन ने क्या किया है? पृथ्वी पर सबसे गहरी प्रयोगशाला शुरू की है। क्वेश्चन कैसे बनेगा? आपसे पूछेगा किस देश ने सबसे गहरी प्रयोगशाला शुरू की है, तो चीन ने। और इसके बारे में क्या-क्या पूछ सकता है वो भी देख लेते हैं। आइए मेरे प्यारे बच्चे, तो ध्यान रखना है ये जो प्रयोगशाला है मेरे प्यारे बच्चे, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ये भौतिकी यानी फिजिक्स की प्रयोगशाला है, फिजिक्स की लेबोरेटरी है प्यारे बच्चे, फिजिक्स से संबंधित है। कहां पर है? तो दक्षिण पश्चिमी चीन के सिचुआन प्रांत में है। और ये कब हुआ? तो दिसंबर 2023 में 2400 मीटर गहरी यानी 1.5 मील जमीन के नीचे इस फिजिक्स लेबोरेटरी को चाइना ने डेवलप किया है बच्चे। और इसमें क्या याद रख सकते हैं आप? तो इसमें आप याद रख सकते हैं मेरे प्यारे बच्चे, ये लैब अब इटली की ग्रीन सेसो नेशनल लेबोरेटरी से लगभग दोगुनी है। अब तक सबसे गहरी लैब कौन सी थी? तो इटली की थी, जिसका नाम था ग्रीन सेसो नेशनल लेबोरेटरीज। क्या नाम था प्यारे बच्चे? ग्रीन नाम था ग्रीन सेसो नेशनल लेबोरेटरी। लेकिन अब कौन सी हो गई है? तो अब इसका नाम है जिनपिंग लैब। तो अब ध्यान रखेंगे चीन की इस लैब का नाम है जिनपिंग लैब। और अब आपसे पूछे कि दुनिया की सबसे गहरी लैब या लेबोरेटरी कौन सी है, तो आप बताएंगे जिनपिंग लैब है प्यारे बच्चे। क्या नाम है? जिनपिंग लैब। तो नाम से समझ में आएगा शी जिनपिंग के नाम पे रखी गई है ये जिनपिंग लैब। इसका उद्देश्य क्या है मेरे प्यारे बच्चे? तो ये ब्रह्मांड के सबसे बड़े रहस्य डार्क मैटर के बारे में अध्ययन करने के लिए इसको पृथ्वी के नीचे स्टेब्लिश किया गया है। फिजिक्स की लैब है, ध्यान रखेंगे इतनी बात तो जीवन आपका आसान हो जाएगा प्यारे प्यारे बच्चे। इससे ज्यादा इसमें और कुछ जानने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। करेंट अफेयर हम उतना ही देखते हैं जितने से क्वेश्चन बनता है।
नेक्स्ट करंट अफेयर है, आईआईटी मद्रास ने पानी से आर्सेनिक और धातु आयनों को हटाने के लिए अमृत का विकास किया है। पानी से आर्सेनिक और धातु आयनों को हटाने के लिए अमृत का विकास आईआईटी मद्रास के द्वारा मेरे प्यारे बच्चे। तो स्क्रीन पे मैं इसीलिए इमेज भी लगाता हूं ताकि आपके दिमाग में चीजें बैठ सकें आसानी से। आइए देखते हैं ये क्या करंट अफेयर है। तो प्यारे बच्चे, आईआईटी मद्रास ने पानी से आर्सेनिक और धातु आयनों की मात्रा को 0.01 मिलीग्राम प्रति लीटर के स्तर तक कम करने के लिए, जो कि एक शुद्ध पेयजल की डिमांड होती है कि उसमें जो धातु आयन है वो मेटल आयन जो है वो 0.01 से कम होने चाहिए। तो इसी को प्राप्त करने के लिए आईआईटी मद्रास ने अमृत नाम का ये टेक्नोलॉजी डेवलप किया है। नाम क्या है प्यारे बच्चे? अमृत नाम है इसका। अमृत की फुल फॉर्म क्या है? तो ए फोर है आर्सेनिक, एम फोर है मेटल, आर फोर है रिमूवल बाय इंडियन टेक्नोलॉजी। तो अमृत की फुल फॉर्म क्या हो जाती है? Arsenic and metal removal by Indian technology. तो इसके नाम में ही है आर्सेनिक एंड मेटल रिमूवल, उसी के लिए है जिसके द्वारा जल को शुद्ध किया जाएगा। एक चीज और इसमें याद रख सकते हैं कि ये कैसे आर्सेनिक और जो है मेटल रिमूवल करेगी। तो ये टेक्नोलॉजी है nano scale iron oxy hydroxide. क्या नाम है? नैनो स्केल पर आयरन ऑक्सी हाइड्रोक्साइड का उपयोग किया जाएगा। जब इस में से पानी गुजरेगा नैनो स्केल आयरन ऑक्सी हाइड्रोक्साइड से, तो पानी में ये आर्सेनिक को जो है पानी से अलग कर देगा। तो ये प्रोसेस याद रखेंगे, nano scale iron oxy hydroxide, ये आर्सेनिक को हटाने के लिए प्रयाग होगा मेरे प्यारे बच्चे। ये जो जल शोधक टेक्नोलॉजी है ये घरेलू और सामुदायिक दोनों स्तरों के लिए विकसित की गई है, यानी लोग इसे घर में भी यूज कर पाएंगे और कम्युनिटी सेंटर्स पे भी जहां पे ज्यादा लोग पानी पीते हैं वहां भी इसको उपयोग में लाया जा सकता है। प्यारे बच्चे, जरूरी क्यों है ये? क्योंकि आपको पता होगा कि अगर आप लंबे समय तक भोजन और पानी में आर्सेनिक को कंज्यूम करते हो तो आर्सेनिक जो है स्किन कैंसर के लिए जो है बहुत ज्यादा कॉजिव है, यानी स्किन कैंसर कर सकता है आर्सेनिक का बहुत ज्यादा प्रयोग। तो इसलिए आर्सेनिक को हटाए जाने के लिए ये काम शुरू किया गया है। ध्यान रखना है मेरे प्यारे बच्चे, ये बहुत सारी टेक्नोलॉजीज हैं जो इसमें काम कर रही हैं। एक स्थायी समिति बनी हुई है पेयजल और स्वच्छता विभाग की, वो भी स्वच्छता से संबंधित नई नई टेक्नोलॉजी को डेवलप करती है, तो उसका भी इसमें जो है देख रेख है। और सरकार ने भी सभी ग्रामीण परिवारों को सुरक्षित और पीने योग्य नल जल आपूर्ति प्रदान करने का लक्ष्य निर्धारित किया हुआ है, तो उस ओर भी एक महत्वपूर्ण कदम हो सकता है। और आपको पता होगा प्रधानमंत्री मोदी जी ने जल जीवन मिशन की शुरुआत भी की थी 2019 में, तो जल जीवन मिशन के तहत भी ये एक महत्वपूर्ण लक्ष्य है। तो यह ध्यान रखेंगे, इन सभी लक्ष्यों को प्राप्ति के लिए ये आईआईटी मद्रास के द्वारा शुरू किया गया एक बहुत शानदार इनिशिएटिव है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं मेरे प्यारे बच्चे, विश्व का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ह्यूमनॉइड रोबोट सीईओ बना है। यानी अब आप देख रहे हो कि एक रोबोट है जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बन गया है मेरे प्यारे बच्चे। इसका नाम याद रखिएगा, मीका नाम है इसका। क्या नाम है? मीका नाम है। और ये जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ह्यूमनॉइड रोबोट बना है। ह्यूमनॉइड का मतलब क्या होता है प्यारे बच्चे? ह्यूमनॉइड रोबोट का तात्पर्य होता है ऐसे रोबोट जो होते तो रोबोट हैं लेकिन दिखते मनुष्य की तरह हैं, उनका जो दिखने का जो हाव भाव भंगिमा है, फेस है, वो सब इंसान की तरह होता है, तो वो ह्यूमनॉइड रोबोट कहलाते हैं। तो आइए इसके बारे में डिटेल से देखते हैं कि ये क्या महत्वपूर्ण करेंट अफेयर है। सबसे पहले तो आप ये ध्यान रखिएगा कि पोलैंड की कंपनी है जिसका नाम है हेंसन रोबोटिक्स। क्या नाम है प्यारे बच्चे? Hanson robotics. इस कंपनी ने इस जो है रोबोट को एक कोलंबिया के कार्टाजेना में स्थित एक स्प्रिट ब्रांड डिक्टाडोर के साथ मिलकर ये मीका नाम का विश्व का पहला ह्यूमनॉइड रोबोट बनाया है। और ये रोबोट को हाल ही में प्यारे बच्चे मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त कर दिया गया है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर नियुक्त किया गया है। और ये जो ह्यूमनॉइड रोबोट है जिसका नाम है मीका, ये लक्ष्य कंपनी के अद्वितीय मूल्यों के साथ उन्नत आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग का मिश्रण है। तो ये दो चीजें जो आज के समय में बहुत व्यापक चल रही हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग, दोनों का ही मिश्रण है, दोनों का ही ये काम कर सकती है। और इसका नाम मीका है, ये बात ध्यान रखेंगे। पोलैंड की कंपनी हेंसन रोबोटिक्स ने इसको बनाया है। हेंसन रोबोटिक्स मेरे प्यारे बच्चे ह्यूमनॉइड रोबोट के क्षेत्र में बहुत व्यापक तरीके से काम कर रही है। 2016 में आपने एक नाम सुना होगा सोफिया, ये भी ह्यूमनॉइड रोबोट थी और सोफिया की छोटी बहन है मीका। तो ये ध्यान रखना है, दोनों ही कंपनी हैंसन रोबोटिक्स ने इनको बनाया है सोफिया को और अब मीका को, और मीका चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हो गई है, यानी छोटी बहन होनहार निकली मेरे प्यारे बच्चे, ध्यान रखेंगे। हैंसन रोबोटिक्स के सीईओ कौन है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है? तो डेविड हैंसन इनका नाम है, इन्हीं के नाम पे कंपनी का नाम है हैंसन रोबोटिक्स। ये हमेशा से शुरू से ही इनका सुरक्षा और प्रभावशीलता सुनिश्चित करने के लिए कहते रहे हैं कि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जो ह्यूमनॉइड जो रोबोट्स हैं इनको इंपॉर्टेंस दी जानी चाहिए सिक्योरिटी में और तमाम चीजों में। तो ध्यान रखेंगे इसी का मीका एक इनका एग्जाम्पल भी है। अगला महत्वपूर्ण करंट अफेयर है प्यारे बच्चे, अमेरिका द्वारा विश्व की पहली चिकनगुनिया वैक्सीन। बहुत इंपॉर्टेंट है ये करंट अफेयर। अमेरिका के द्वारा विश्व की पहली चिकनगुनिया वैक्सीन को मंजूरी दे दी गई है। किस देश के द्वारा? अमेरिका के द्वारा। क्या नाम है इस वैक्सीन का प्यारे बच्चे? इसका नाम है इक्सचिक। क्या नाम है? इक्सचिक नाम है, I X C H I K, Ixchiq world's first chikungunya vaccine है मेरे प्यारे बच्चे, अमेरिका ने डेवलप की है। आइए इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बात जान लेते हैं। तो अमेरिका के खाद्य और औषधि प्रसाधन यानी फूड एंड डेवलप जो है ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने, फूड एंड ड्रग एफडीए कहते हैं इसको, 9 नवंबर 2023 को चिकनगुनिया के पहले टीके जिसका नाम है इक्सीचक, मैंने बता दिया आपको इक्सीचक कह सकते हो आप इसको, या ज्यों का तो रट लो I X C H I K को मंजूरी प्रदान की है। इस टीके को बनाया किसने प्यारे बच्चे? तो फ्रांसीसी बायोटेक कंपनी है बेल नेवा, बेल नेवा ने इसको तैयार किया है। तो आपने दो चीजें याद रखनी है, मान्यता कहां मिली? अमेरिका में। दवाई का क्या नाम है? इक्सीचक। और किसने डेवलप किया है? तो बेल नेवा ने। यही तीन चीजों से क्वेश्चन पूछेगा। और आपको चिकनगुनिया के बारे में पता है प्यारे बच्चे, वायरस है, इंसान में मुख्य रूप से संक्रमित मच्छर के काटने से फैलता है। चिकनगुनिया में आपको बुखार आता है, बहुत ज्यादा जोड़ों में दर्द होता है, घुटने में, पसलियों में, तो जोड़ जहां होंगे वहां दर्द होगा, सिर दर्द होगा, जोड़ों में सूजन हो जाती है, स्किन पर दाने हो जाते हैं। तो इस तरीके के जो है चिकनगुनिया के लक्षण हैं। पिछले पंद्रह वर्षों में पचास लाख मरीजों में चिकनगुनिया की पुष्टि होने के बाद बीमारी वर्तमान में वैश्विक वैश्विक स्वास्थ्य का खतरा बन गई थी। तो उस दिशा में ये महत्वपूर्ण कदम है। इस नाम की इस खुराक का मिलना, ये एक सिंगल डोज है प्यारे बच्चे, एक ही डोज दी जाएगी और काम हो जाएगा। तो सिंगल डोज है और ध्यान रखिएगा ये 18 वर्ष और उससे अधिक उम्र के लोगों को दी जा सकती है इंजेक्शन के माध्यम से मांसपेशियों में, यानी इंट्रावीनस। इसको हमारे जो है मेडिकल की लैंग्वेज में कहते हैं इंट्रावीनस दी जाएगी मेरे प्यारे बच्चे, इंट्रावीनस वैक्सीन, ठीक है, इंट्रावीनस वैक्सीन है ये, आप इसको याद रखेंगे, महत्वपूर्ण है। इंट्रावीनस है यानी जो है मांसपेशियों में इसको दिया जाएगा तो जीवन आसान है लाल लालियो, ध्यान रखेंगे। इस चीचक इसका नाम है, इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे देखते हैं प्यारे बच्चे, फ्रांस में सफेद हाइड्रोजन के भंडार मिले हैं। कहां मिले हैं? तो फ्रांस में मिले हैं सफेद हाइड्रोजन के भंडार। तो आप तक अभी तक आपने ब्लैक हाइड्रोजन देखा होगा, सफेद हाइड्रोजन भी भंडार अब मिलने लगे हैं प्यारे बच्चे। और ये कहां मिले हैं? तो फ्रांस में मिले हैं। ऐसा ऐसा नहीं है कि ये पहली बार मिले हैं, और भी बहुत सारे देशों में पहले मिल चुके हैं, ऐसी खोज हो चुकी है, लेकिन फिलहाल फ्रांस में इनको खोजा गया है सफेद हाइड्रोजन को। तो चूंकि चर्चा में है तो थोड़ा जान लेते हैं सफेद हाइड्रोजन होता क्या है मेरे प्यारे बच्चे। तो फ्रांस के वैज्ञानिकों ने सफेद हाइड्रोजन के सबसे बड़े भंडार की खोज की है। तो इंपॉर्टेंट ये है कि ये सबसे बड़े भंडार हैं जो फ्रांस में खोजे गए हैं। वैज्ञानिक का नाम है जैक्स पिरोनोन और फिलिम डी डोनाटो। ये नॉर्थ ईस्ट फ्रांस में जमीन के नीचे जीवाश्म ईंधन की तलाश कर रहे थे और जीवाश्म ईंधन की तलाश करते करते इनको सफेद हाइड्रोजन के एक महत्वपूर्ण भंडार की खोज हो गई मेरे प्यारे बच्चे। उन्होंने देखा कि 1250 मीटर नीचे हाइड्रोजन की 20 से परसेंट से अधिक सांद्रता है। अब इंपॉर्टेंट बात क्या है वो देखिए, इसे सफेद हाइड्रोजन नाम क्यों दिया गया है? क्योंकि प्यारे बच्चे इसके उत्पादन से ग्रीन हाउस गैस उत्पन्न नहीं होती, ठीक है, इसलिए ये सफेद हाइड्रोजन कहा जाता है और ये महत्वपूर्ण है। और इसकी जो कीमत है प्यारे बच्चे वो पारंपरिक ईंधन से या गैस से कम होती है और इसको इजीली यूज किया जा सकता है। तो ये जो जो पारंपरिक पारंपरिक जो हम ईंधन यूज करते हैं उसको रिप्लेस कर सकता है ये, इसलिए महत्वपूर्ण है। अगर हम पहले और देखें तो रूस, ओमान, फ्रांस, माली और अन्य स्थानों पर पहले भी सफेद हाइड्रोजन भंडार की खोज की जा चुकी है। तो ये ऐसा नहीं है कि फ्रांस में भी पहली बार है, फ्रांस में बड़ा है भंडार जो इस बार मिला है, बाकी और सारे देशों में भी ये मिल चुका है। सफेद हाइड्रोजन मेरे प्यारे बच्चे प्राकृतिक रूप से पृथ्वी की पपड़ी में उत्पन्न होता है और इसे एक संभावित स्वच्छ ऊर्जा माना जाता है। हाइड्रोजन के अन्य रूपों के विपरीत सफेद हाइड्रोजन जलने पर केवल पानी पैदा करता है, इसलिए मैंने कहा कि ग्रीन हाउस गैसेस इससे उत्पन्न ही नहीं होती, इसलिए ये बहुत महत्वपूर्ण है और इसलिए हम इसको पढ़ भी रहे हैं प्यारे बच्चे। तो ध्यान रखिएगा, सबसे बड़े भंडार अगर पूछ ले तो फ्रांस में मिले हैं। अगला महत्वपूर्ण करंट अफेयर मेरे प्यारे बच्चे देखते हैं, गहरे समुद्र में समुद्रयान की लॉन्चिंग 2026 में। तो भारत जो है जहां आदित्य एल वन में उपलब्धि हासिल कर चुका, चंद्रयान टू लॉन्च कर चुका। अब हम अंतरिक्ष के साथ साथ जमीन में जाने का प्रयास करेंगे, समुद्र में जाने का प्रयास करेंगे प्यारे प्यारे बच्चे। तो इसका नाम, नाम याद रखिएगा, मत्स्य सिक्स थाउजेंड इसका नाम है, गहरे समुद्रयान का। और आइए इसके बारे में डिटेल देख लेते हैं मेरे प्यारे बच्चे। तो चंद्रमा और सूर्य की दिशा में हम ऑलरेडी अध्ययन कर रहे हैं बड़े बड़े। अब समुद्र में भी मेरे प्यारे बच्चे 6000 मीटर की गहराई तक समुद्रयान भेजने की भूविज्ञान मंत्रालय की योजना है। इस समुद्रयान या इस पनडुब्बी को मत्स्य सिक्स थाउजेंड नाम दिया गया है। ये नाम याद रखेंगे, नाम क्या है? मत्स्य सिक्स थाउजेंड प्यारे बच्चे। इसका निर्माण किसने किया है ये याद रखेंगे, चेन्नई स्थित national institute of ocean technologies यानी एनआईओटी के द्वारा डेवलप किया गया है इसको। तो ध्यान रखना है मेरे प्यारे बच्चे, ये बहुत महत्वपूर्ण है। और किस लिए इसको लॉन्च किया जा रहा है? तो गहरे समुद्र में स्रोतों और जैव विविधता के अध्ययन के लिए तीन लोगों को इसमें भेजा जाएगा। तो ध्यान रखना है कितने लोगों को भेजा जाएगा प्यारे बच्चे, तीन लोगों को इस मिशन पे भेजा जाएगा, जैसा कि आपने पीछे इमेज में भी देखा होगा। तो यहाँ देख रहे हैं तीन लोग हैं, तो तीन लोगों को मेरे प्यारे बच्चे इस मिशन पे भेजा जाना है। और इसमें गहरे समुद्र में निकल एवं कोबाल्ट जैसे कई दुर्लभ खनिज होने का जो है वैज्ञानिकों को अनुमान है, तो वो भी खोजें की जाएंगी कि ऐसा कुछ मिलता है। तो ये मेरे प्यारे बच्चे जो डीप ओशन मिशन है, ये क्योंकि गहरे समुद्र के लिए हो रहा है तो डीप ओशन मिशन आप इसको कह सकते हो। इसका मेन उद्देश्य क्या है? तो जो इंडिया की ब्लू इकोनॉमी है उसको विकसित करने के लिए ये एक महत्वपूर्ण जो है उसकी तरफ एक प्रक्रिया है, एक कदम है। आपने ये ध्यान रखना है प्यारे बच्चे, इस समुद्रयान का नाम मत्स्य सिक्स थाउजेंड है। तीन लोग इसमें जाएंगे, लॉन्चिंग इसकी दो हज़ार छब्बीस में होगी अगर आपसे पूछ ले तो। इसमें आपने दो बातें याद रखनी है, इसका नाम, इसकी लॉन्चिंग और तीन लोग, ठीक है। इतना याद रहेगा तो जीवन आसान रहेगा। चेन्नई के इंस्टीट्यूट एनआईओटी का नाम भी याद रखेंगे। अगला महत्वपूर्ण करेंट अफेयर है मेरे प्यारे बच्चे, दुर्लभ धातु टेंटलम की खोज की गई है। और ये बहुत महत्वपूर्ण है भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि टेंटलम ये दुर्लभ धातु भारत में मिली है, सतलज नदी में मिली है। आइए इसके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले एटॉमिक नंबर याद रखिएगा टेंटलम का, 73 इसका एटॉमिक नंबर है, नाम है इसका टेंटलम, डिनोट इसे करते हैं टीए से, ठीक है। और इसके बारे में महत्वपूर्ण बातें आइए जान लेते हैं प्यारे बच्चे।
तो दुर्लभ धातु टेंटलम की खोज आईआईटी रोपड़ के शोधकर्ताओं द्वारा पंजाब में सतलज नदी की रेत में की गई है। टेंटलम धातु की खोज मेरे प्यारे बच्चे, ये खोज संस्थान के सिविल इंजीनियरिंग विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं डॉक्टर रेशमी सेबेस्टियन, उनके नेतृत्व में एक टीम थी, उस टीम ने इसकी खोज की है। तो ये पूरे भारत के लिए महत्वपूर्ण है। टेंटलम एक कठोर धातु है प्यारे बच्चे, चमकदार है और ट्रांजिशनल स्टेट में रहने वाली मेटल है जो अत्यधिक संक्षारण प्रतिरोधी है, यानी ये जल्दी से जो है क्षारण नहीं होता, इसमें गलती नहीं है, जंग नहीं लगता। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। टेंटलम का एटॉमिक नंबर आप मैंने आपको बता दिया 73 इसका एटॉमिक नंबर है। साथ ही साथ ये इतना ज्यादा लचीलापन है मेरे प्यारे बच्चे, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि कौन सी धातु कितनी डक्टाइल है, कितनी लचीली है। जितनी ज्यादा लचीली होगी इतनी ज्यादा यूजफुल होगी। तो टेंटलम इतना लचीला होता है कि बिना टूटे ये पतले तार या धागे में भी परिवर्तित हो सकता है। तो आप देख रहे हो कितना इंपॉर्टेंट है, और जो इतना ज्यादा लचीलापन जिसमें होता है वो बहुत ही महत्वपूर्ण धातु होती है मेरे प्यारे बच्चे। और सिर्फ इतना ही नहीं कि ये पतली है, लचीली है और संक्षारण इसमें नहीं होता, इसके अतिरिक्त मेरे प्यारे बच्चे ये 150 डिग्री सेल्सियस से नीचे के तापमान पर सामायिक हमले के प्रति पूरी तरह से सुरक्षित है, रासायनिक हमले के, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, यानी 150 डिग्री सेल्सियस से नीचे के तापमान पर भी इस पर रासायनिक हमला किया जाए तो उसमें भी ये पूरी तरह सुरक्षित रहता है, यानी आप समझ सकते हो कितना इंपॉर्टेंट है। टेंटलम का उपयोग प्यारे बच्चे मोस्टली किसमें किया जाएगा, तो इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर में सबसे अधिक इसका प्रयोग किया जा सकता है। इससे बने कैपेसिटर किसी भी अन्य प्रकार के कैपेसिटर की तुलना में अधिक रिसाव के, है ना, छोटे आकार में अधिक बिजली स्टोर करने में सक्षम है। तो आपको पता होगा जो कैपेसिटर लगते हैं, आपने मोटर में देखा होगा, पंखे में देखा होगा, वो लीक हो जाता है, फट जाता है, अलग बाहर से आने लगता है फ्लूइड। तो जो टेंटलम के जो कैपेसिटर होंगे वो रिसाव नहीं होगा, लीक नहीं होंगे। तो इसी के चलते इस इनको स्मार्टफोन, लैपटॉप, डिजिटल कैमरे जैसे पोर्टेबल इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में भी प्रयोग किया जा सकेगा, क्योंकि ये बहुत डक्टाइल भी है। तो ध्यान रखिएगा, टेंटलम धातु की खोज मेरे प्यारे बच्चे कहाँ की गई है? सतलज नदी की रेत में। किसने की है? आईआईटी रोपड़ और सिविल इंजीनियरिंग विभाग, डॉक्टर रश्मि रेशमी सेबेस्टियन की टीम ने। इसके बारे में जितनी डिटेल्स मैंने बताई हैं याद रखेंगे।
अगला महत्वपूर्ण करेंट अफेयर है कॉम्पैक्ट सेमीकंडक्टर चिप का पेटेंट मिला है एक भारतीय को। और आपको पता है इंडियन जो गवर्नमेंट है वो सेमीकंडक्टर और इन सेक्टर्स में बहुत तेजी के साथ जो है काम करने पे ध्यान दे रहा है। और उस स्थिति में किसी एक भारतीय व्यक्ति को कॉम्पैक्ट सेमीकंडक्टर चिप का पेटेंट मिलना अपने आप में अभूतपूर्व है मेरे प्यारे बच्चे। नाम याद रखेंगे, उत्तराखंड के डॉक्टर अरविंद सिंह रावत और उनकी शोध टीम ने मलेशिया में सेमीकंडक्टर चिप पर ट्रांसफार्मर का आविष्कार करके अंतरराष्ट्रीय पेटेंट हासिल किया है। मेरे प्यारे बच्चे, पेटेंट जो होता है वो बौद्धिक प्रयोग पे मिलता है, आपकी नवाचार पे पेटेंट दिया जाता है ताकि कोई और व्यक्ति उसको उपयोग ना कर पाए। लेकिन ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये अंतरराष्ट्रीय पेटेंट है तो इंटरनेशनल पेटेंट अगर किसी चीज को मिलता है तो उसको कोई भी राष्ट्र यूज कर सकता है, इंडियन पेटेंट नहीं है इस पर। तो ये ध्यान रखना है, इस जो है खोज को कोई भी व्यक्ति, कोई भी देश का नागरिक इसको उपयोग में ला सकता है। तो उन्होंने इस आविष्कार का जो पेटेंट है अपने सहयोगी शोधार्थी मलेशिया के डॉक्टर जगदीश्वरन एवं डॉक्टर सेल्वा कुमार तथा यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस मलेशिया के साथ मिलकर दर्ज कराया है। क्योंकि इसमें एक से ज्यादा देशों के लोग इन्वॉल्व हैं तो ये इंटरनेशनल पेटेंट की श्रेणी में आया है। ध्यान रखना है, नाम क्या है, कॉम्पैक्ट सेमीकंडक्टर चिप। मेरे प्यारे बच्चे ये ध्यान रखिएगा, ये जो चिप है, डॉक्टर अरविंद ने बताया कि ये चिप पर सबसे नए आकार और न्यूनतम क्षेत्रफल का ऑन चिप ट्रांसफार्मर है और ये 5G, 6G, TV, Doordarshan, दूरसंचार, मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर सभी तरह के जो है इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में ये उपयोग किया जा सकेगा। तो ध्यान रखिएगा, कॉम्पैक्ट सेमीकंडक्टर चिप महत्वपूर्ण रहने वाला है। मैंने आपको बता दिया एक अंतरराष्ट्रीय पेटेंट है, इसलिए इसे कोई भी देश इस आविष्कार का प्रयोग कर सकता है बिना किसी बाधा के। बाकी ये जो पेटेंट है ये वोल्टेज लेवल को परिवर्तित करने, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस संचालित करने में विशुद्ध बाधा रहित डीसी करंट प्रवाहित करता है, यानी डायरेक्ट करंट प्रवाहित करता है। ध्यान रखना है, ये महत्वपूर्ण है मेरे प्यारे बच्चे। भारत भर के जो, दुनिया भर के जो साइंटिस्ट हैं वो इस क्षेत्र में काम कर रहे हैं दूरसंचार में चिप बने ट्रांसफार्मर पर, और भारत ने इसमें एक उपलब्धि हासिल की है, तो ये महत्वपूर्ण हो सकता है। अभी तक चीन, ताइवान और साउथ कोरिया ही है जो इन सब चीजों को बनाते हैं। अब भारत भी इस क्षेत्र में अग्रणी हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चे। तो ये था आज का महत्वपूर्ण करेंट अफेयर। आपको वीडियो पसंद आया हो तो शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ ताकि हम ग्रो कर पाए। छोटे चैनल तब बड़े होते हैं जब अपनों का सहयोग मिलता है। प्यारे बच्चे, हमारे बड़े आप हैं, सहयोगी आप हैं, तो प्लीज शेयर करिएगा। और ऐसी ही अन्य वीडियोस देखने के लिए नीचे प्लेलिस्ट में जाइए, यूपी स्पेशल प्लेलिस्ट खोलिए, जीवन को आसान बनाइए। पढ़ते रहिए, स्वस्थ एंड सुरक्षित रहिए। All the best for your exam. Have a good day. जय हिंद।